अनिल देशमुक ने ग्रोहमंत्री प्रत से इस्सिफात देती हुए कहा था कि वह सीबियाई और एडी को हल संभव मदद देंगे हाला कि उनके इस्सिफिके बाद देशमुक ने एडी के साथ सयोग नहीं किया देशमुक की गिरफतारी को रोकने के लिए सुप्रेम कोर्ट के सर पर प्रयास स्विफल रहे है सुप्रेम कोर्ट ने भी देशमुक की दलीरों को खारिच कर दिया है इडी ने महराश के पूर्वग्रोह मंत्री अनिल देशमुक का पताल लगाने के लिए CBIS से मदद मांगे है ED ने पिछले हफ्ते देश्मों के खिलाफ लुकाउट नोटिस चारी किया था क्योंकि वह पात समन जारी होने के बाद भी एजनसी के सामने पेश नहीं हो पाए थे उपस्तित करना इडिचा प्रश्न है अज रहला अनिल देश्मोंकांचा संदर बादला मानि अनिल देश्मोंक आभी साथ तानी पक्षाचे वतिनेक भूमिका घेतलो है एक नयलेन लड़ाई अनिल देश्मोंक साब लड़ता है अनि शुर्वाती पस्तित करना मानतो है कि जो परेंत आम्चाकड नयलेन अन्तिम लड़ाईचा परेया अन्चाकड मुद्धा शिललक है परेंत आमि पूर्वग्रव मंत्री से मनी लॉंडरिंग के एक मामली में पूछता आज करना चाहती है हाला कि अनल देश में का पतान नहीं लगाया जा सकता है और उनोंने न किवल एजनसी द्वारा जारी किये गए समन को छोड़ दिया है बल्कि यह भी कहा है कि जब तक वह कानून में उपलब सभी उपायों को समाप्त नहीं कर लेती तब तक वह इसके सामने पेश नहीं होंगी अब देखना होगा कि अनिल देश मुख द्वारा क्या कदम इस मामले में उठाय जाते है क्यामरा परसन राजकुमार मोर के साथ चिती जाद देश मुख बीस्यन न्यूस नाकपूर झाल